हमारे साथ इस वक्त ब्रामभण महासंग फाउंडेशन के प्रदेश सच्चिव प्रमोजी मौजूद हैं और आपके बारे में छेत्रवे तमाम तरीके के आप बराबर निरंतर समाज का सेवा करते रहे हैं और आप से सीधा जानेंगे कि इस जिम्मेदारी के बाद आप क्या करने वाले हैं ताकि संगठन और मजबूती से अपना काम कर सके मैं प्रमोज तिवारी ब्रामध महास्वंग फाउंडेशन के प्रदेश सच्चिव और मैं राष्ट्री अध्यास जी को प्रदेश अध्यास जी को पंडिश साधु तिवारी जी को तहें दिल से धन्यवाद देता हूं और संगठन के लिए मैं नए सिरे से जीला अध्याच नगर अध्याच वा मंडल अध्याचों का चैन कर रहा हूं और नए नए चेहरे को तलास रहा हूं जो की संगठन को आगे बढ़ा हूए दरसल ये देखा जाता है कि तमाम राजनेतिक संगठन अपने अपने चेत्र में काम करती हैं तो क्या ये आवस्यक है कि किसी जाति वर्ग के संगठन में सक्री होके वो क्या संदेश देता है समाज को ये मेरा परसनल किसी जात और नहीं है हमारा संगठन का मयूल उद्देश ये पहले तो अपने संगठनों को ब्रामभर की जाहित की बात है उसको एक जूटता करना उसके बाद समाज में प्रतेक जातिकों मतलब आहित जहां भी हो रहा है उसका मतलब हम लोग बिरोध ब्रामभर महा संग की एक खासियत के बारे में आज इनों ने बताया कि ये सिर्फ और सिर्फ ब्रामभर महा संगठन से ब्रामभरों के लिए नहीं बलकि समाज के सभी वरगों के हितकी लड़ाई लड़ेगा बिलकूल मैं समाज के सभी वर्गों के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे और साथ में ब्रामोडों की परसनल जहां आती है बात वहाँ पर भी जैसे हमारा संख्ठन कार कर रहा है उनके लिए भी लड़ा जाएगा इस प्राचीन मंदिर के बारे में भी चर्चा है कि आपके साथ एक घटना घटी उसके बाद आपने इस मंदिर का यहां निर्माड कराया च्छेतर में इस बात की चर्चा है तो और कैसे देखते हैं इसको क्या पेक्षा है यहां के प्रसासन से इस मंदिर के बारे में कि यह बात मतलव इंसे पुछ लीजे है मारी बटे-भाइया है मंदिर के बारे में जनकारी ले सकते हैं एक राप बताएं कि मंदिर के बारे में क्या आपको लगता है कि कहांकि capital प्रसासन और काम करे एक मंदिर्ण और भ्हतान लेकिन यहां पर्नों 104 थी प्राबलम होती है तो हम सरकार से यही गुजारिस करेंगे कि यहां पर जल्द से जल्द इसका निर्मान कराई जाए और उन लोगों को सुधा मुहिया कराई जाए एक बत और संगठन को लेके लोग जाना चाहते हैं कि लोगों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है आपके संगठन में आने के बाद तो और क्या समाज के लिए जो ऐसे बच्चे हैं जो निर्धन हैं और होनहार हैं इनके लिए क्या कोई आपका प्लान है बिल्कूल मेरा प्लान इनके लिए मेरा संगठन एक काम बहुत बढ़ियां कर रहा है जैसे कि जो गरीब परिवार हैं उनके पढ़ाई के लिए भी मतलब अभी एक युजना चला रहा हैं कि हम लोग आपस में जो धन्वान या कुछ सही धंग के परिवार से समानित परिव कोई संगठन नहीं कराई हैं तो हम लोगों का यह अगला कदम रहेगा कि गरीब बच्चियों का लड़कियों का सामुहिक विवाह कराया जाए हैं आपका बाबा जी क्या नाम है राजाराम तिवारी जी भी हमारे साथ हैं इस साही नाथ मंदिर के मुख्य पुजारी के रूप में जाने जाते हैं और आप से भी जानना चाहेंगे कि तमाम दंद कताओं के मताबिक यहां भी बाबा की किरपा बराबर बरस्ती रहती है आपको कब लगा कि बाबा की किरप साक्षाद आपने देखा आप बताईए लोगों को सरबुधम 2009 की बात है एक फकीर बेशधारी आदमी इत्थीक मई जून के महिने में आये और घर पर जो है नंगे पाउं थे उसके बाद जलते हुए पत्थल पर खड़े हुए न की नीम पिछाया थी वहां खड़े हुए न तो जमीन पर खड़े हुए केवल वे पत्थल पर ही धूब में जो रखा हुए था उसी पत्थल पर ही खड़े रहे इसके बाद उन्होंने आशिरबाद दिया और फल सरूप जो है कुछ लोगों ने देखा कि बाबा केवली विद्याले है विद्याले के पास एक कोल है वहां तक आये और फिर वहां से अध्रिस हो गए पता नहीं चल पाया कि बाबा किधर गए किस दिशा में गए या किसी को नहीं मालूम हुआ और सर लोग देखते रह गए तो उस समय निर्ना लिया गया कि इस मंदिर को जो है बाबा ने दर्सन दिया है और यह मंदिर बनाया जाए इसके अत्रिक और सारी बियोस्थाया है कि यहां जो लोग आते हैं सच्चे हिदर से एक बार से धुका लिए चाहरास्ते पर चलते हुए जाए या दर्बार में भाबा के आए उनकी मंसा अवज से पूर्ण होती है तो आपने सुना और देखा भी कि यह मिर्जापूर भधोई मुख्य मार्ग पर इस्थित यह साइनाथ मंदिर अपने आप में तमाम चमतकारों रहस्यों को समेटे हुए है इसी तरीके से यहाँ पर विसुन दासपूर छेतर में इस्थित यह जो मंदिर है एक बालक भी है इस बालक के पीछे भी इस मंदिर के कहानी है सर आप मालूम है कि यह लड़का भी खो गया था और इसकी प्राप्ति के बाद आप भगवान का चमतकार मानते हैं साइनाथ के चमतकार से बालक मिला है हम कैवरामेन को बताना चाहेंगे कि इस बालक को दिखाएं और ये बालक चमतकारिक रूप से सेडी के साहीनाथ दरबार में खो गया था और उसके बाद इसकी प्राप्ती की उपरांत आपको स्रद्धा और जागरित हुआ तो इसको कैसे देखते हैं क्या उसी की प्रेणा स्रोष से ही इस मंदिर का निर्माड हुआ है जी बिल्कुल उसी की प्रेणा स्रोष से हुआ है उसके पहले भी मैं बाबा को मानता था मिर्जापूर जो वासली गंज मेरी घटना क्या थी जड़ा बता है पुरिंग घटना यहां से जब हम गए दर्सन करने सेड़ी गए दर्सन करने बाबा का तो वहां पर दर्सन करने को परांत हम लोग मुंबई आएं तो मुंबई में यह लड़का खो गया कि खो गया काफी मतब चार-पास घंटे हम लोग इधर उधर भटके और अगल बगल के मोले के लोग इसको खुजने में लगे नहीं मिला अचानत एक महिला जो इसको जानती भी नहीं थी हम लोगों को जानती भी नहीं थी वो मेरे रूम पर लेआकर सुफुर्द कर रही है कि आप देखो यह लड़का मतलब यहां से करेम आठ किलो मेटर दूर बहक के गया था जहां मुंबई में हम लोग रह रहे हैं तो वहां से वह लेकर आई तो एक बाबा का चमतकारी इसको हम मानते हैं कि हमारे साथ तो बाबा ने बहुत बड़ा चमतकार किया हैं न कोई जानने यही प्रयास रहती है कि बाबा की दरवार में कोई भी आए तो खाली पेट वापिस न जाए मिर्जापुसे टीवी हंड़िट के लिए विरेंद्र गुपता